गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, बात करते हैं Class-12th Chemistry के चैप्टर नंबर थ्री जो कि हमारा है Electrochemistry यानी कि वैद्युत रसायन के लेक्चर नंबर ग्यारह की। स्टूडेंट हम इसमें बात करेंगे वैद्युत अपघटन के दौरान जो है कौन-कौन से उत्पाद हमें प्राप्त होते हैं, यानी कि वैद्युत अपघटन के उत्पाद, products of electrolysis प्रोसेस। तो स्टूडेंट यहाँ पर बात करते हैं कि वैद्युत अपघटन के उत्पाद क्या होते हैं। तो वैद्युत अपघटन की प्रक्रिया के फलस्वरूप जो है एनोड और कैथोड पर बनने वाले उत्पादों को जो है वैद्युत अपघटन उत्पाद कहते हैं। और यहाँ पर एनोड क्या होता है, यहाँ पर एनोड जो है धनात्मक होता है और जो कैथोड होता है वह नेगेटिव होता है। और स्टूडेंट वैद्युत अपघटन क्या होता है, रासायनिक बंधों को तोड़ना, यानी कि विलयन में मौजूद रासायनिक बंधों का विघटन जो है विद्युत धारा के प्रयोग से करना। तो ये क्या है, यहाँ पर वैद्युत अपघटन के उत्पाद जो होते हैं वह इलेक्ट्रोड की क्रियाशीलता और मानक इलेक्ट्रोड विभवों पर निर्भर करते हैं। और जो मानक इलेक्ट्रोड विभव होता है उसे किससे प्रदर्शित करते हैं हम, ई नॉट सेल से। और स्टूडेंट यहाँ पर जो है वैद्युत अपघटन की प्रक्रिया के फलस्वरूप जो है हमारे पास दो प्रकार के इलेक्ट्रोड होते हैं। पहला होता है सक्रिय इलेक्ट्रोड, सक्रिय जो कि हमने क्या है, जैसे कि एग्जाम्पल हो गया जिंक का इलेक्ट्रोड हो गया, कार्बन का हो गया, या फिर कॉपर का हो गया, या फिर एल्यूमिनियम का हो गया। अर्थात वैद्युत अपघटन की प्रक्रिया में जो है यदि इलेक्ट्रोड अभिक्रियाशील हो यानी कि सक्रिय हो तो वह, वह इलेक्ट्रोड क्या होगा, अभिक्रिया में प्रतिभाग करेगा, यानी कि अभिक्रिया में पार्टिसिपेट करेगा। ये तो हमने बात की स्टूडेंट सक्रिय इलेक्ट्रोड की यानी कि अभिक्रियाशील इलेक्ट्रोड की। दूसरा जो वैद्युत अपघटन के प्रक्रिया के दौरान जो इलेक्ट्रोड होता है वह होता है अक्रिय इलेक्ट्रोड। कौन सा होता है, अक्रिय इलेक्ट्रोड। एग्जाम्पल के लिए प्लेटिनम का हो गया या फिर एयू गोल्ड का इलेक्ट्रोड। अर्थात यदि वैद्युत अपघटन की क्रिया के फलस्वरूप जो है इलेक्ट्रोड अक्रिय हो तो क्या होगा, यह इलेक्ट्रोड जो है अभिक्रिया में प्रतिभाग नहीं करता है, पार्टिसिपेट नहीं करता है। जो ये इलेक्ट्रोड होते हैं, अक्रिय इलेक्ट्रोड होते हैं, ये केवल क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनों के स्रोत का कार्य करते हैं, यानी कि सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की तरह जो है ये कार्य करते हैं यहाँ पर। और जो दूसरी ओर हमारे पास क्या है, यदि इलेक्ट्रोड अभिक्रियाशील या फिर सक्रिय हो तो वह क्या होगा, वह इलेक्ट्रोड जो है अभिक्रिया में प्रतिभाग करता है। तो इस प्रकार से जो है अभिक्रियाशील एवं अक्रिय इलेक्ट्रोडों के लिए जो है वैद्युत अपघटन जो उत्पाद होते हैं वे क्या है, अलग-अलग हो सकते हैं।
अर्थात जो प्रोडक्ट होंगे वे क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट होंगे। और वैद्युत अपघटन के उत्पाद जो है वैद्युत अपघटनी सेल में उपस्थित विभिन्न ऑक्सीकारक एवं अपचायक और उनके मानक इलेक्ट्रोड विभवों पर निर्भर करते हैं। अर्थात जो वैद्युत अपघटन के उत्पाद होते हैं वह क्या है, वैद्युत अपघटनी सेल में उपस्थित ऑक्सीकारक यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट और उसके मानक इलेक्ट्रोड विभव पर डिपेंड करते हैं। तो ऑक्सीकारक क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पर ऑक्सीकारक क्या होते हैं, ऑक्सीकारक वे पदार्थ होते हैं जो कि क्या है, जो कि दूसरे पदार्थ से जो है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके स्वयं क्या होते हैं, अपचयित हो जाते हैं, उन्हें जो है ऑक्सीकारक बोला जाता है। और जो अपचायक होते हैं, अपचायक क्या होते हैं, वे पदार्थ जो दूसरे पदार्थ को इलेक्ट्रॉन देते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं और स्वयं क्या होते हैं, ऑक्सीकृत हो जाते हैं, उन्हें जो है अपचायक कहा जाता है। तो जो वैद्युत अपघटन के उत्पाद होते हैं वह वैद्युत अपघटनी सेल यानी कि electrolytic cell में जो है उपस्थित विभिन्न ऑक्सीकारक यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और जो दूसरा है हमारा अपचायक यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट और उनके मानक इलेक्ट्रोड विभव यानी कि ई नॉट सेल पर निर्भर करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर स्टूडेंट अब बात करते हैं हम वैद्युत अपघटन के उत्पाद के उदाहरणों की। उदाहरण से जो है इनको समझते हैं। यहाँ पर हमारे पास एग्जाम्पल है पहला द्रवित NaCl का वैद्युत अपघटन। तो जब हम द्रवित NaCl का वैद्युत अपघटन करते हैं तो NaCl gives Na positive plus Cl negative, अर्थात जो द्रवित सोडियम क्लोराइड होता है वह अपने आयनों में वियोजित हो जाता है। जब द्रवित NaCl का हम वैद्युत अपघटन करते हैं तो NaCl क्या होता है, Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव आयनों में वियोजित हो जाता है। और यहाँ पर जो Na पॉजिटिव होता है वह क्या है, कैथोड पर चला जाता है और जो Cl नेगेटिव होता है वह एनोड पर चला जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो वैद्युत अपघटनी सेल में होता है उसमें क्या होता है, जो हमारा कैथोड होता है वह धन ऋणात्मक होता है और जो हमारा एनोड होता है वह धनात्मक होता है। तो इसीलिए जो है ये Na पॉजिटिव जो है किस पे, धना नेगेटिव वाले पे जाएगा, यानी कि जो ऋणात्मक वाला होता है हमारा वो क्या होता है, कैथोड होता है, और जो Cl नेगेटिव है वह पॉजिटिव वाले की तरफ अट्रैक्ट होता है, यानी कि एनोड की ओर Cl नेगेटिव चला जाता है। तो यहाँ पर स्टूडेंट कैथोड पर क्या होगा, कैथोड पर होगा हमारा क्या होगा, कैथोड पर जो है रिडक्शन की अभिक्रिया होती है, यानी कि जो अपचयन की अभिक्रिया होती है वह कैथोड पर होगी। तो कैथोड पर क्या अभिक्रिया होगी, Na पॉजिटिव जो है एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या है Na सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो, जो कि एक कैथोड पर रिएक्शन होगी, Na पॉजिटिव जो है एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके Na सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैथोड पर कौन सी रिएक्शन हो रही है, यहाँ पर रिडक्शन की रिएक्शन हो रही है, जो कि क्या है Na पॉजिटिव जो है एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके Na सॉलिड में अपचयित हो जाता है। इसी प्रकार से जो एनोड पर यहाँ पर रिएक्शन होती है वह होती है जो क्लोरीन आयन है, जो कि क्लोरीन माइनस है, वह क्या है हाफ सी एल टू प्लस एक इलेक्ट्रॉन का जो है त्याग कर देता है। एनोड पर कौन सी अभिक्रिया होती है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है, यानी कि ऑक्सीकरण होता है यहाँ पर। तो जो सी एल माइनस है वह हाफ सी एल टू गैस में कन्वर्ट हो जाता है और एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देता है। और जो एक इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर एनोड पर त्याग होता है उसी एक इलेक्ट्रॉन को जो है यहाँ पर ये कैथोड ग्रहण करता है, जिसके फलस्वरूप कैथोड पर क्या होती है, अपचयन की अभिक्रिया। तो स्टूडेंट ये हमने द्रवित NaCl का वैद्युत अपघटन देख लिया और ये भी देख लिया कि कैथोड पर किस प्रकार से रिएक्शन होगी और एनोड पर किस प्रकार से रिएक्शन होगी। नेक्स्ट अभिक्रिया है स्टूडेंट यहाँ पर जो दूसरा उदाहरण है वह है NaCl का जल अपघटन। तो स्टूडेंट NaCl के जल अपघटन में क्या होता है, NaCl की अभिक्रिया जो है पानी के साथ H2O और ये देता है हमें NaOH sodium hydroxide plus Cl2 plus H2। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा स्टूडेंट जो NaCl का जब हम जल अपघटन कर रहे हैं तो हमें क्या प्राप्त हो रहे हैं, तीन उत्पाद। कौन कौन से, NaOH हो गया, Cl2 हो गया और H2 हो गया। और यहाँ पर जो है NaCl के जल अपघटन वाली रिएक्शन को जब हम बैलेंस करते हैं तो यहाँ पर 2 की मल्टीप्लाई हो जाएगी, 2 इंटू, और यहाँ पर भी टू एच टू ओ हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा टू एन ए ओ एच। इस प्रकार से जो है यहाँ पर ये अभिक्रिया संतुलित हो गई है। और यहाँ पर जो ये NaCl है ये क्या है, Na positive comma Cl negative, और जो ये H2O है वह किसके अपने आयनों में वियोजित होता है तो किस में टूटता है, H पॉजिटिव और OH नेगेटिव। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं आयन वह कितने हैं यहाँ पर, चार हो गए, दो क्या हैं यहाँ पर पॉजिटिव वाले आयन है। कौन कौन से हैं पॉजिटिव वाले, Na positive and H positive, और दो क्या है यहाँ पर नेगेटिव वाले आयन है जो कि क्या है Cl नेगेटिव और OH नेगेटिव।
तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारे पास दो पॉजिटिव आयन आ गए और दो नेगेटिव आयन आ गए। तो यहाँ पर हमारे पास जो समस्या आती है, समस्या ये आती है कि अब हम किस पॉजिटिव वाले आयन को जो है कैथोड पर रखेंगे और किस नेगेटिव वाले आयन को जो है एनोड पर। यानी कि यहाँ से जो दो पॉजिटिव आयन है रखा तो उन्हें जो है एक ही पॉजिटिव आयन जाएगा ना, जो कैथोड पर होगा एक ही पॉजिटिव आयन होगा और जो सी जो नेगेटिव आयन होगा वह एक ही तो जाएगा। तो इसी समस्या के लिए जो है हमारे पास यहाँ पर हमने कहा कि जो वैद्युत अपघटन के उत्पाद होते हैं वह क्या है, वह जो है उनके मानक इलेक्ट्रोड विभवों पर निर्भर करते हैं। तो यहाँ पर जो है अब हमें मानक इलेक्ट्रोड विभवों का ज्ञान होना चाहिए, उसके बेस पे जो है हम यहाँ पर कैथोड पर आयन को उपस्थिति बताएंगे और एनोड पर एक आयन की उपस्थिति बताएंगे। अर्थात यहाँ पर क्या होगा, जो एनोड और कैथोड है उनमें जो है कोई एक पॉजिटिव जाएगा या फिर कोई एक नेगेटिव जाएगा। अर्थात एनोड पर जो है कोई एक नेगेटिव जाएगा और जो कैथोड पर भी जो क्या है एक धनावेशित आयन जाएगा, दोनों तो जा नहीं सकते हैं ना। तो इसलिए जो है इस समस्या के समाधान के लिए जो है हम इसकी आगे जो है क्या लिखते हैं, इसके लिए जो है हम आगे यहाँ पर कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया लिखते हैं। लेकिन जब हम क्या स्टूडेंट जब द्रवित NaCl का वैद्युत अपघटन कर रहे थे तो उसमें क्या था, हमें एक ही कैथोड प्राप्त हो रहा था और एक ही एनोड, यानी कि एक ही पॉजिटिव आयन प्राप्त हो रहा था और एक ही नेगेटिव आयन, तो वहां पे कोई ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो रही थी। लेकिन जब हम NaCl का जो जल वैद्युत अपघटन कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमें जो है दो पॉजिटिव आयन प्राप्त हो रहे हैं और दो नेगेटिव आयन। तो वहां पर क्या कंडीशन आ रही है कि किसको जो है हम यहाँ पर एनोड माने और किसको जो है कैथोड पर यहाँ पर भेजा जाए। तो स्टूडेंट NaCl के जल अपघटन के लिए हम कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया को लिखते हैं, यानी कि cathodic reaction को लिखते हैं। तो cathodic reaction को किस प्रकार से लिखेंगे, तो कैथोड पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, तो यहाँ पर जो है धनात्मक आयन वाले जो है पॉजिटिव चार्ज वाले स्पेसीज जाती हैं। और पॉजिटिव चार्ज वाली स्पेसीज कौन कौन सी आई थी, Na positive, Na positive और H पॉजिटिव. तो इन्हीं दोनों आयनों के लिए जो हम यहाँ पर कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया लिखेंगे। तो पहली जो अभिक्रिया होगी Na पॉजिटिव एक्वस प्लस एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या है ये Na सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। और जो दूसरी रिएक्शन होगी H के लिए वो क्या होगी, H पॉजिटिव एक्वस एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ये क्या हो जाएगा, हाफ H2 गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि यहां पर जो है रिडक्शन प्रोसेस हो रही है।
और यहाँ पर सोडियम आयन वाली cathodic reaction के लिए जो ई नॉट सेल का मान होता है स्टूडेंट, वह होता है माइनस में 2.71 वोल्ट। और जो दूसरी रिएक्शन है कैथोड पर होने वाली रिएक्शन, उसके लिए होता है ई नॉट सेल का मान कितना होता है 0.00 वोल्ट। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने Na पॉजिटिव के लिए कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया और हाइड्रोजन आयन के लिए कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया लिखी, जिसमें कि क्या है, हमने Na पॉजिटिव वाली रिएक्शन के लिए जो ई नॉट सेल यानी कि मानक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है Na पॉजिटिव वाली रिएक्शन के लिए वह होता है minus two point seven one volt, और जो हाइड्रोजन के लिए मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान होता है वह होता है जीरो वोल्ट। अब यहाँ पर जो है हमें, हमारे पास क्या है ऑप्शन है कि हम किसको जो है किस अभिक्रिया को जो कैथोड पर कराते हैं। तो यहाँ पर जो कौन सी अभिक्रिया कैथोड पर होगी उसके निर्धारण के लिए क्या होता है, जो उपरोक्त ये दोनों अभिक्रियाएं हैं जो कैथोड पर होने वाली अभिक्रियाएं हैं, तो इन दोनों अभिक्रियाओं में से जिस अभिक्रिया का ई नॉट सेल का मान यानी कि मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान जो है अधिक होगा तो उसी, उसी अभिक्रिया को जो है कैथोड पर कराते हैं, यानी कि वही अभिक्रिया जो है कैथोड पर होती है। और कैथोड पर क्यों होती है, क्योंकि जो है कैथोड पर जो है नेगेटिव चार्ज होता है, इसलिए जो है जिस अभिक्रिया का मानक इलेक्ट्रोड विभव जो है अधिक होगा दोनों में से, वह अभिक्रिया जो है कैथोड पर होगी। क्यों होगी कैथोड पर? क्योंकि कैथोड जो है ऋणात्मक होता है हमारे पास। यहाँ पर वैद्युत अपघटनी सेल में क्या होता है, जो कैथोड होता है वह ऋणात्मक होता है, इसीलिए जो है कैथोड पर जो अभिक्रिया होगी उसका मान जो है मानक इलेक्ट्रोड विभव का जो मान होगा वह अधिक होगा। तो इन दोनों रिएक्शन में आप देख रहे होंगे जो कैथोड पर होने वाली दोनों रिएक्शन लिखी है हमने, उनमें किसका मान ज्यादा है, तो ई नॉट सेल का मान जो यहाँ पर है ये माइनस में है और ये क्या है, जीरो है। तो जो हमारी दूसरी वाली रिएक्शन है वह क्या हो जाएगी, वह यहाँ पर कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि जो दूसरी रिएक्शन हमने लिखी है हाइड्रोजन आयन वाली, उसमें क्या हो रहा है, जो ई नॉट सेल का मान है वह पहली वाली रिएक्शन से ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि जो पहली वाली रिएक्शन का है वह नेगेटिव में है और जो दूसरी रिएक्शन है उसका जीरो वोल्ट है। तो इसलिए जो है यहाँ पर हमारी कैथोड पर होने वाली जो अभिक्रिया होगी वह होगी एच पॉजिटिव। क्या अभिक्रिया होगी? मुख्यतः एच पॉजिटिव एक्वस एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या है ये हाफ एच टू गैस में अपचयित हो जाएगा।
नेक्स्ट स्टूडेंट, जब हमें कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया का पता चल जाता है तो नेक्स्ट क्या करते हैं हम, इसकी net reaction लिखते हैं, यानी कि समग्र जो कि टोटल कुल कंप्लीट रिएक्शन कैथोड पर होगी उसको लिखते हैं। तो उसको लिखने के लिए हम क्या करेंगे, जो ये H पॉजिटिव आयन है ये कहाँ से आया, जब जो है पानी जो है अपने आयनों में वियोजित होता है तो तब जाके जो है हमें H पॉजिटिव आयन यहाँ पर प्राप्त हुआ। तो जो H2O है वह क्या है, जो H2O लिक्विड फॉर्म में वह जो है अपने आयनों में वियोजित होकर H positive aqueous plus OH negative में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहां से हम जो है नेट कैथोडिक अभिक्रिया लिखते हैं। क्या होगा, जो यहां से जो है एक इलेक्ट्रॉन से, सॉरी इलेक्ट्रॉन नहीं, यहां पर जो है H पॉजिटिव से H पॉजिटिव क्या हो जाएगा, कैंसल हो जाएगा। और जो हमारी कैथोड पर होने वाली net reaction है वह क्या हो जाएगी, H2O plus electron gives half H2 gas plus OH negative. यह जो है हमारी नेट cathodic reaction हो जाएगी, यानी कि H2O प्लस एक electron gives half H2 gas plus OH negative. यही जो हमारी नेट cathodic reaction है। ये तो हमने बात की स्टूडेंट कैथोड पर होने वाली अभिक्रियाओं की। अब नेक्स्ट बात करते हैं स्टूडेंट एनोड पर होने वाली अभिक्रिया, यानी कि एनोडिक अभिक्रिया की। तो एनोड पर कौन से आयन जो है अभिक्रिया प्रदर्शित करेंगे, जिन पे कि क्या है, नेगेटिव चार्ज होगा। क्यों प्रदर्शित करेंगे, क्योंकि एनोड पर जो है पॉजिटिव, पॉजिटिव होता है, तो यह क्या है, नेगेटिव वाले स्पेसीज को अट्रैक्ट करता है। तो जो हमारे पास नेगेटिव आए थे दो आयन, वह आए थे C L minus comma O H negative. इन्हीं दोनों के लिए जो हम यहाँ पर एनोड पर होने वाली अभिक्रियाएं लिखते हैं। तो पहली जो अभिक्रिया है C L minus aqueous gives half C L two gas plus electron. और दूसरी ओ एच नेगेटिव के लिए किस प्रकार से लिखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पर ओ एच माइनस पर एनोड पर होने वाली अभिक्रिया को लिखने के लिए स्टूडेंट हम यहाँ पर क्या करते हैं, H2O का प्रयोग करते हैं। H2O का क्यों, क्योंकि जो OH माइनस है वह जो है किसका आयन है, H2O का ही तो है। जब H2O जो है वियोजित होता है तो वह क्या है, H पॉजिटिव और किसमें कन्वर्ट होता है, OH नेगेटिव में। तो इसलिए जो हम यहाँ पर एनोड पर होने वाली अभिक्रिया है जो दूसरे आयन के लिए लिखते हैं OH माइनस के लिए, तो वह लिखते हैं two H two O liquid gives O two gas plus four H plus ion plus four electron.
तो स्टूडेंट जो दूसरी एनोड पर होने वाली अभिक्रिया है, एनोडिक अभिक्रिया है या फिर ऑक्सीडेशन अभिक्रिया है, उसमें क्या हो रहा है, H2O जो है किस में कन्वर्ट हो रहा है, O2 और फोर एच प्लस और चार इलेक्ट्रॉनों का जो है त्याग कर रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है पहली वाली रिएक्शन के लिए ई नॉट सेल का मान क्या होता है, one point three six volt. E naught cell का मान जो होता है स्टूडेंट यहाँ पर one point three six volt. और जो दूसरी एनोडिक अभिक्रिया है इसके लिए होता है स्टूडेंट ई नॉट सेल का मान one point two three two three volt. तो स्टूडेंट इन दोनों अभिक्रियाओं में से जो है कौन सी अभिक्रिया एनोड पर होगी जिसका कि क्या होगा, इलेक्ट्रोड विभव का मान कम होगा। अर्थात इन दोनों अभिक्रियाओं में से जो है जिस एनोडिक अभिक्रिया के मानक इलेक्ट्रोड विभव यानी कि ई नॉट सेल का मान कम होगा, उसका मान उस वह अभिक्रिया जो है एनोड पर होगी। और क्यों होगी एनोड पर, क्योंकि जो एनोड होता है यहाँ पर वैद्युत अपघटनी सेल में वह क्या होता है, धनात्मक होता है। इसीलिए जो है यहाँ पर जो एनोड अभिक्रिया का मानक इलेक्ट्रोड विभव होता है वह कम होगा जिस एनोडिक anodic अभिक्रिया का, वही जो है मुख्यतः एनोड पर होगी। तो स्टूडेंट इन दोनों अभिक्रियाओं में से किस अभिक्रिया के लिए जो मानक इलेक्ट्रोड विभव यानी कि ई नॉट सेल का मान अधिक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पहली वाली अभिक्रिया है ई नॉट सेल क्या है इसमें 1.36 वोल्ट है, जो कि क्या है अधिक है। और जो ई नॉट सेल दूसरी वाली अभिक्रिया के लिए वह कितना है 1.23 वोल्ट। तो किसका मान कम है यहाँ पर, यहाँ पर जो है जो दूसरी वाली अभिक्रिया हमारी है जो टू एच टू ओ वाली, वह अभिक्रिया जो है एनोड पर होगी। क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पर जो है एनोडिक अभिक्रिया का मान मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, ई नॉट सेल का मान जो है दूसरी अभिक्रिया के लिए कम है। लेकिन होना तो क्या चाहिए था, जो दूसरी अभिक्रिया है वह मुख्यतः एनोड पर होनी चाहिए थी, लेकिन यहां पर कंडीशन क्या आ जाती है, लेकिन ऑक्सीजन के इस ऑक्सीजन के अधिविभव के कारण जो है यहां पर क्या होगा, ऑक्सीजन के अधिविभव के कारण जो Cl minus Cl minus वाली अभिक्रिया है यानी कि जो कि हमारी पहली इक्वेशन है वह एनोड पर होगी। क्यों, क्योंकि जो दूसरी अभिक्रिया है हमारी उस पर क्या होगा, वहां पर जो है ऑक्सीजन का अधिविभव का यूज हो रहा है। अधिविभव टर्म जो यहाँ पर आ रखा है, अधिविभव का मतलब जब भी जो है कोई अभिक्रिया बहुत धीमी गति या फिर विभव से हो रही हो अर्थात जिसका कि जो कि क्या है, विभवांतर कम हो, उस अभिक्रिया को तेज गति से कराने के लिए जो है कुछ विभव अलग से दिया जाता है, तो उस विभव को जो है यहाँ पर अधिविभव कहा जाता है। तो यहाँ पर जो दूसरी रिएक्शन हमारी है, यहाँ पर क्या हो रहा है, अधिविभव का यूज हो रहा है, यानी कि एक्स्ट्रा विभव दिया जा रहा है। तो इसीलिए जो पहली वाली अभिक्रिया होगी हमारी वह मुख्यता होगी, यानी कि एनोड पर जो होने वाली अभिक्रिया है वह पहली वाली इक्वेशन होगी, जिसका कि ई नॉट सेल का मान क्या है, 1.36 वोल्ट। लेकिन होना क्या चाहिए था, जो कि रूल मैंने बताया आपको कि जिस एनोडिक अभिक्रिया का मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नॉट सेल का मान कम होगा वह क्या होगी, वह अभिक्रिया एनोड पर होगी। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो कि दूसरी रिएक्शन है वहां पर ऑक्सीजन के अधिविभव होने के कारण, अधिविभव यानी कि अलग से जो है यहाँ पर अभिक्रिया को तेज गति से कराने के लिए जो है दूसरी अभिक्रिया को विभव दिया जा रहा है। तो अधिविभव होने के कारण जो है यहाँ पर ये वाली इक्वेशन जो दूसरी इक्वेशन है वह मुख्यतः नहीं होगी। तो कौन सी इक्वेशन जो है एनोड पर होगी, Cl माइनस। तो स्टूडेंट एनोड पर होने वाली जो मुख्य इक्वेशन है वह होगी Cl minus aqueous gives half Cl two gas plus electron, और इसका मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नॉट सेल का मान कितना है, 1.36 वोल्ट। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर जो है हम एनोड पर होने वाली अभिक्रिया और कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया और साथ ही जो कि हमने क्या है NaCl द्रवित NaCl का जो वैद्युत अपघटन किया था, इन तीनों अभिक्रियाओं को जो एक साथ लिखने पर जो हमें net reaction प्राप्त होती है उसको लिखते हैं। तो जो पहली अभिक्रिया थी जो कि हमारा पहला एग्जाम्पल था NaCl का वैद्युत अपघटन, तो उसमें क्या हो रहा था, NaCl gives Na positive plus Cl negative, जो कि क्या होगी हमारी इक्वेशन नंबर वन, जो कि हमारी एग्जाम्पल वन से आई थी। क्या आई थी, द्रवित NaCl यानी कि द्रवित सोडियम क्लोराइड का वैद्युत अपघटन से क्या हो रहा था, यह जो है अपने आयनों में रिएक्शन हो रही थी, अपने आयनों में क्या है NaCl वियोजित हो जा रहा था, NaCl क्या है अपने आयनों में टूट जा रहा था, जो कि क्या थे Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव. नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर हम कैथोड पर होने वाली जो नेट अभिक्रिया थी उसको लिखते हैं। कैथोड पर होने वाली जो नेट अभिक्रिया थी H two O liquid plus electron minus gives क्या दे रहा था, half H two gas plus O H negative, जो कि क्या थी, जो कि हमारी जो है कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया थी, cathodic reaction, जो कि हमारी दूसरी अभिक्रिया है। और तीसरी हम यहां पर लिखते हैं एनोडिक अभिक्रिया को, Cl minus aqueous gives half Cl two प्लस इलेक्ट्रॉन यहाँ पर त्याग हो रहा था। ये हमारी कौन सी इक्वेशन, तीसरी इक्वेशन, जो कि क्या है, एनोडिक अभिक्रिया, anodic reaction. तो इन तीनों इक्वेशन को जो है जोड़ने पर हमें जो इक्वेशन प्राप्त होती है, यहां से क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एक इलेक्ट्रॉन से एक इलेक्ट्रॉन माइनस हो जाएगा, और जो हमें टोटल नेट अभिक्रिया प्राप्त होती है, कंप्लीट रिएक्शन जो प्राप्त होती है, NaCl plus H2O liquid gives, gives क्या हो जाएगा, यहां पर जो है ये Cl माइनस से भी Cl माइनस कैंसिल हो जाएगा और इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन से एक इलेक्ट्रॉन माइनस हो जाएगा। तो जब हम net reaction लिखते हैं इन तीनों रिएक्शन को मिला के, यानी कि तीनों रिएक्शन को जब ऐड करते हैं तो हमें रिएक्शन जो प्राप्त होती है NaCl plus H2O liquid gives क्या देता है, Na positive aqueous plus OH negative aqueous plus, इसके बाद क्या बच रहा है यहां पर, half H2 gas plus half Cl2 gas. तो इस प्रकार से स्टूडेंट यहां पर हमें जो है net reaction जो है पहली रिएक्शन और दूसरी और तीसरी रिएक्शन से प्राप्त हो जाती है। तो रिएक्शन वन जो कि हमारी थी NaCl द्रवित NaCl का वैद्युत अपघटन, और जो दूसरी रिएक्शन थी कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया, और जो तीसरी रिएक्शन थी एनोड पर होने वाली अभिक्रिया, जब हमने इन तीनों इक्वेशन को ऐड किया, जोड़ा, तो हमें जो net reaction प्राप्त हुई वह क्या हुई, NaCl plus H2O liquid gives Na positive aqueous plus OH negative aqueous plus half H2 gas plus half Cl2 gas. इस वाली इक्वेशन को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं student, NaCl plus H2O liquid gives Na positive और OH नेगेटिव को जो है एक साथ लिख लेते हैं, तो NaOH aqueous और plus half H2 plus half Cl2 gas. तो स्टूडेंट हमें जो है यहाँ पर क्या प्राप्त हो गया, तीन उत्पाद प्राप्त हो गए हैं, NaOH हो गया, H2 हो गया और Cl2 हो गया। तो जब हम NaCl का जल अपघटन कर रहे थे स्टूडेंट, तो वहां पर जो हमें अभिक्रिया प्राप्त हुई थी, तो इसी प्रकार से कुछ अभिक्रिया वहां पर प्राप्त हुई थी। जहां पर क्या है, जब हम NaCl का जल अपघटन कर रहे थे तो NaCl plus H2O जो है NaOH, H2 और क्लोरीन जो है तीन उत्पाद हमें वहां पर प्राप्त हो रहे थे। तो इस प्रकार से जो है स्टूडेंट वैद्युत अपघटन के उत्पाद को हम समझ सकते हैं कि किस प्रकार से जो है मानक इलेक्ट्रोड विभव जो है वैद्युत अपघटन वैद्युत अपघटन के उत्पाद जो है मानक इलेक्ट्रोड विभव पर निर्भर करते हैं और साथ ही जो है अभिक्रियाशीलता पर भी निर्भर करते हैं। यानी कि विभिन्न वैद्युत अपघटनी सेलों में उपस्थित विभिन्न ऑक्सीकारक एवं अपचायक अर्थात ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट और उनके मानक इलेक्ट्रोड विभवों पर जो है वैद्युत अपघटन के उत्पाद निर्भर करते हैं। यहाँ पर हमारा आज का टॉपिक समाप्त होता है स्टूडेंट, और यहाँ पर मैंने आपके लिए जो है नोट्स बनाने के लिए पेज ऐड किए हुए हैं, जिनकी मदद से जो है आप वैद्युत अपघटन के उत्पाद के नोट्स सेल्फ तैयार कर सकते हो, जो कि मैंने बताया है। ये यहाँ पर दूसरा पृष्ठ है उसका, जो कि रिएक्शन वहाँ पर मैंने समझाई है कि कैथोड पर किस प्रकार से जो है होती है और एनोड पर किस प्रकार से होती है। यह तीसरा पृष्ठ है जिसमें कि क्या है, एनोड पर जो ऑक्सीकरण अभिक्रिया है वो दिखाई गई है, और जो यहाँ पर चौथा है इसमें टोटल रिएक्शन दिखाई गई है, जो कि क्या है यहाँ पर, जो कि मैंने अभी आपको हल करके बताई थी, NaCl plus H two O gives Na positive aqueous plus OH negative aqueous plus half H two gas plus half Cl two gas. और नेक्स्ट यहाँ पर जो है इसी में टॉपिक समाप्त होता है। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको पसंद आएगा। Thanks for watching, share, like, comment and subscribe our channel for more updates. Thank you.